film इंडस्ट्री से एक बेहद शॉकिंग खबर आ रही है। film इंडस्ट्री की यंग एक्ट्रेस ने सुसाइड कर लिया है। एक्ट्रेस की सड़ी गली लाश उनके Flat से मिली। ये एक्ट्रेस 32 साल की थी और kajol के साथ द ट्रायल नाम की सीरीज में नजर आ चुकी थी। इस एक्ट्रेस का नाम है नूर मलाबिका दास। नूर बेसिकली आसाम से है और कुछ समय तक वो कतर एयरवेज में एयर होस्टेस भी रही, लेकिन पिछले कुछ समय से film इंडस्ट्री में वो काम कर रही थी और इस दौरान कुछ बेहतरीन सीरीज का और प्रोजेक्ट्स का वो हिस्सा रही, जिसमें kajol का द ट्रायल शो भी था। नूर लोखंडवाला की एक बिल्डिंग में एक रेंटेड Flat में रहा करती थी। 6 जून को उनकी बिल्डिंग में उनके पड़ोसियों ने पुलिस को कॉल करके बताया कि नूर के Flat से बहुत अजीब सी बदबू आ रही है और पुलिस को आकर Flat को चेक करना चाहिए। पुलिस वहां पर पहुंची, पुलिस ने बेल बजाई, Flat किसी ने नहीं तोड़ा, जिसके बाद पुलिस को दरवाज़ा तोड़कर Flat के अंदर घुसना पड़ा। तो पुलिस ने देखा कि नूर की Body पंखे से लटकी हुई थी और Body को देखकर लग रहा था कि उन्हें सुसाइड किए हुए काफ़ी दिन हो गए। पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। इधर बात करें नूर के परिवार वालों की, तो बताया जा रहा है कि दो हफ्ते पहले ही नूर के परिवार वाले उनसे मिलकर फिर से आसाम लौटे थे। इसके अलावा जब नूर का पोस्टमार्टम करवाया और पुलिस उनके परिवार वालों का इंतज़ार कर रही थी कि परिवार वाले आकर नूर की Body लेंगे अंतिम संस्कार के लिए, तो बताया जा रहा है कि परिवार की तरफ से कोई आया नहीं। यही कारण है कि पुलिस को नूर का अंतिम संस्कार यहाँ मुंबई में ही करना पड़ा। एक संस्था के साथ जुड़कर पुलिस ने संडे को नूर का अंतिम संस्कार किया। नूर के सुसाइड मामले में गहन जांच होनी चाहिए। यही कारण है कि सिने वर्कर्स एसोसिएशन ने एकनाथ शिंदे से अपील की है कि इस बात की प्रॉपर जांच की जाए कि आखिर क्या परेशानी थी, किस कारण नूर ने सुसाइड किया है। क्या इसका रीज़न उनका परिवार था या फिर कोई लव एंगल था या फिर काम में दिक्कत थी। ये सच्चाई ज़रूर बाहर आनी चाहिए कि आखिर बत्तीस साल की नूर जो सोशल मीडिया पर एक्टिव थी, लास्ट पोस्ट उन्होंने अपने फ़ोटो शूट की डाली थी, उन्होंने उसके बाद सुसाइड क्यों किया।